इस वीडियो में हम लोग comparison करने वाले हैं sarah villegas की 2022, 2023 और 2024 की फ़िज़ीक में क्या डिफरेंस है और क्या इम्प्रूवमेंट्स इन्होंने करे हैं कि 2022 में ये फर्स्ट रनर अप आई थी, सेकंड प्लेसिंग इन्होंने हासिल करी थी और 2023 और 4 में विनर बनी है विमेंस कैटेगरी में। तो तीनों ही फिजिक का comparison करेंगे, जो इनके फेवरेट पोजेज हैं वही हम लोग सिलेक्ट करके हम लोग उनका comparison करेंगे, क्या इम्प्रूवमेंट्स देखे हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फ्रंट पोज के, जो कि बेसिक पोज है और इसमें देख सकते हैं 2022 में साइज़ का काफ़ी फ़र्क था, साइज़ थोड़ी सी साइज़ कम था और कंडीशनिंग ठीक ठाक थी। क्वाड्स में इतना ज़्यादा हार्डनेस नहीं था, थोड़े से सॉफ्ट थे क्वाड्स, बट 2023 और 2024 में बहुत अच्छे लेवल का कंडीशनिंग और हार्डनेस हमको देखने को मिला और सिमेट्री ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है इस बार, because quads में अच्छा खासा साइज़ है और सेपरेशन बहुत अच्छी है। क्वाड्स में आप सार्टोरियस मसल्स देख सकते हैं और मिड सेक्शन भी काफ़ी इंप्रेसिव था, सेरेटस इंटीरियर लैट्स वाली साइड पे, और आर्म्स भी काफ़ी कंडीशन थी और पोज काफ़ी अच्छा था। तो हमने 2022 के बाद इम्प्रूवमेंट ज़रूर देखे। 2023 और 2024 में आपको बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा, ऑलमोस्ट सिमिलर लगेगी, बट 2022 से बहुत ज़्यादा इम्प्रूव थी। और अगर बात करते हैं बैक की, तो अगेन आपको साइज़ में देखने को मिलता है, हैमस्ट्रिंग्स में स्पेशली हैमस्ट्रिंग्स में आपको काफ़ी अच्छा कंडीशनिंग 2023 और 2024 में नज़र आएगा। और ओवरऑल बैक की बात करें तो बैक 2023 और 4 में आप वी टेपर देखो कितना इंप्रेसिव लगेगा आपको। और middle mid of the back में, मतलब कि ट्रेपेजियस वाली साइड पे, मिडल ट्रेपेजियस वाली साइड पे आपको अच्छा खासा मसल मास देखने को मिलेगा। और आउटर लैट्स पे आपको teres major minor rear delt का काफ़ी अच्छे लगने वाले हैं और आर्म्स भी काफ़ी कंडीशनड हैं इस बार। तो डेफिनेटली इन्होंने इम्प्रूवमेंट्स करे थे और यही रीज़न था कि दो बार नटालिया अब्राहम कहलो को हरा चुकी हैं। 2022 में नटालिया थी और उसके बाद कंसेक्यूटिव टू इयर्स में हमने इनको जीतते हुए देखा। और ट्राइसेप्स वाले पोज में आपको सबसे ज़्यादा डिफरेंस दिखने वाला है, because shoulders arms आप देखेंगे 2023 और 4 में ज़्यादा बेटर आपको नज़र आएंगे। और लेग्स वाले पोर्शन पे जाएंगे तो भी आपको ज़्यादा कंडीशन नज़र आएंगे। इस बार स्पेशली 2024 में ज़्यादा बेटर लेग्स हमको देखने को मिलेंगे, स्टाइरेशंस 2024 में ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। और ओवरऑल कंडीशनिंग आप देख सकते हैं 2023 में भी बहुत इंप्रेसिव थी। और इम्प्रूवमेंट्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा इम्प्रूव्ड ये 2022 के बाद लगी हैं और सबसे ज़्यादा इम्प्रूव इनका ये वर्जन था 2024 वाला। और 2023 और 4 में आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस डिफरेंस देखने को मिला गया नहीं, चाहे आप पीछे जाकर भी देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा तगड़ा इम्प्रूवमेंट इनका दिखने नहीं वाला है 2023 और 2024 में। ऑलमोस्ट सिमिलर फिजिक थी और काफ़ी अच्छी कंडीशन थी और इसीलिए यही रीज़न था कि टैलिया हार गई, अदरवाइज अदरवाइज़ नटालिया भी बहुत अच्छी लग रही थी। हमने उनको 2022 में देखा, उनकी भी इम्प्रूवमेंट्स हुई बट स्टिल इनकी इम्प्रूवमेंट्स ज़्यादा थी। बाकी कुछ पोजेज मेरे को नटालिया के बहुत अच्छे लगे, जो फ्रंट पोज मारती हैं उनमें मेरे को ज़्यादा बेटर प्रोपोर्शन नज़र आए women physique के। और बट स्टिल इनका ओवरऑल कंडीशनिंग बैक से बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव था, तो ये रीज़न हो सकता है कि ये दो बार अभी जीती हैं। और आगे देखते हैं 2025 में कौन जीता है, नटालिया या सारा। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी।